Hello friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी Parwal की recipe शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो इसके लिए मैं 250 ग्राम परवल ली हूँ। तो सबसे पहले परवल को छील लेंगे। तो ऐसे परवल को थोड़ी थोड़ी दूरी पर छील लेंगे, पूरी तरह से परवल को नहीं छीलना है। अब इनके दोनों किनारे कट कर लेंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से सभी परवल को छील लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी परवल को छील करके मैं इनको अच्छे से धो करके रख ली हूँ। तो परवल को ऐसे एक सूती कपड़ा लेकर के इनको पोंछ लेंगे, मतलब इन पर बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, परवल बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। तो ऐसे सूती कपड़ा से ऐसे परवल को रब करते हुए अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि परवल बिल्कुल ड्राई हो जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, परवल बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गए हैं। तो अब हम इनको कट कर लेंगे। तो सबसे पहले एक परवल में दो भाग करेंगे, उसके बाद एक भाग लेकर के ऐसे दो भाग करेंगे, मतलब एक परवल में चार भाग करना है। आप अपने मनपसंद शेप में इनको कट कर सकते हैं, लेकिन ऐसे करने से सब्जी बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखती है। तो इसी तरह से मैं सभी परवल को कट कर ली हूँ। अब एक मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे एक मीडियम साइज़ का मोटा कटा हुआ प्याज, एक मीडियम साइज़ का मोटा कटा हुआ टमाटर, दो हरी मिर्च। इनको बिना पानी डाले ही दरदरा पीस लेंगे। तो ये देखिए, इनको हम पीस लिए। इनको एक बाउल में ऐसे निकाल लेंगे। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होते ही इसमें डाल देंगे कटे हुए परवल। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर परवल को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इन पर गोल्डन स्पॉट ना पड़ जाए। तो फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम या लो नहीं करिएगा, नहीं तो परवल से पानी रिलीज होने लगेंगे और परवल अच्छे से फ्राई नहीं होंगे। तो इनको हाई फ्लेम पर फ्राई करें। तो देखिए फ्रेंड्स, परवल बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं इन पर गोल्डन लेयर आ गया है, गोल्डन स्पॉट पड़ गया है। तो बस परवल को इतना ही फ्राई करना है। तो अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे। परवल फ्राई करने के बाद जो कढ़ाई में तेल बचेगा, मैं इतना तेल का ही इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा तेल और डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच पचफोरन, यानी पाँच मसालों का मिश्रण। अगर आपके पास पचफोरन नहीं है तो आप आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने भी डाल सकते हैं। इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जैसे ये हल्का सा फ्राई हो जाएंगे तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को कुछ सेकंड तक फ्राई कर लेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। अब हम इसमें डालेंगे प्याज, टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट जो हम लोग पीस करके रखे थे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इनको दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इनका भी कच्चापन निकल जाए। भूनते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड, दो मिनट हो गए मुझे इनको भूनते हुए और ये बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। तब हम इसमें डाल देंगे ड्राई मसाले, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और ध्यान रखें हम लोग हरी मिर्च पीसे हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इनको दो से तीन मिनट तक ऐसे बार बार चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप पानी, लेकिन आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी चाहिए, कम या ज़्यादा। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे इस टाइम। अब हम ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही फ्राई किए हुए परवल डाल देंगे और साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। इससे हमारी सब्जी बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी। आप चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह पर एक चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ढक करके इनको पाँच से सात मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे और बीच में एक दो बार ढक्कन हटा करके चला भी लेंगे। पाँच से सात मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही डिलीशियस सब्जी बन के रेडी है, बहुत ही ज़्यादा चटपटी, एकदम आसान तरीके से। इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना, बहुत ही आसान तरीका है बनाने का और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इस recipe को ट्राई ज़रूर करें। तो बस अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे रोटी, चावल, पूरी, पराठा या फिर चाहे जैसे भी खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी लगती है। तो फ्रेंड्स recipe को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।